Welcome everyone. तो अब हम डिस्कस करेंगे question answers from chapter gulliver in lilliput. ये class 9th english का chapter नंबर सेकंड है, ठीक है। तो चलिए आज का सेशन शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 है, why did Reldresal visit gulliver, यानी कि रिल्डरेसल गुलीवर के पास क्यों जाते हैं, ठीक है। तो इसका आंसर है, Reldresal visited Gulliver because he wanted to have a private conversation with him. देखिए, जो रिल्डरेसल हैं वो गुलीवर के पास इसलिए जाते हैं क्योंकि वो गुलीवर से कुछ अकेले में बात करना चाहते हैं। He had been sent by the emperor. Reldresal को उसके राजा ने भेजा है to discuss with Gulliver some important problem of state, ताकि रिल्डरेसल जाके गुलीवर के साथ अपने स्टेट की कुछ प्रॉब्लम्स के बारे में डिस्कस कर सके, ठीक है। सेकंड है, how did Gulliver receive Reldresal, यानी कि गुलीवर रिल्डरेसल को कैसे रिसीव करते हैं, उनका इस्तकबाल कैसे करते हैं, ठीक है। तो आंसर है, Gulliver received Reldresal with honour. Gulliver Reldresal को ऑनर के साथ यानी कि इज्जत के साथ उसका इस्तकबाल करते हैं। He offered to lie down so that Reldresal could speak to him conveniently. और गुलीवर ने रिल्डरेसल से कहा कि आराम से बैठ जाओ ताकि तुम मुझसे अच्छी तरह से बात कर लो, ठीक है। थर्ड है, what were the two political parties in lilliput, यानी कि lilliput में दो पॉलिटिकल पार्टीज कौन सी थी। What was the point of difference between them, और उनमें फ़र्क की बात क्या थी, ठीक है। तो आंसर है, the two political parties in lilliput were high heels and low heels, है ना। आपको पता है एक पार्टी थी हाई हील्स और दूसरी पार्टी थी low heels. They could be distinguished by high और low heels of their shoes, यानी कि उनको पहचाना उनको हम अलग कर सकते थे, यानी कि उनको पहचाना जा सकता था उनके जूते की हील से। जिनकी हील हाई होती थी उनको बोला जाता हाई हील्स, और जिनके जूते की हील लो होती थी उनको बोला जाता था लो हील्स, ठीक है। इसके बाद है, why was the government in the hands of the low heels though they were less numerous than high heels, यानी कि सरकार लो हील्स वालों के हाथ में क्यों थी, हालांकि वो तो तादाद में कम थे। इसका आंसर है, the emperor of the state was in favour of low heels, क्योंकि जो lilliput का राजा है ना वो लो हील्स के सपोर्ट में है, तो इसलिए जो गवर्नमेंट है वो लो हील्स वालों के हाथ में है। That was why the government was in their hands though they were less in number, इसलिए गवर्नमेंट लो हील्स वालों के हाथ में थी, हालांकि वो नंबर में यानी कि तादाद में कम थे, ठीक है। इसके बाद है, what was the external danger that the country had to face, यानी कि वो क्या बैरूनी ख़तरा था जो lilliput वालों को उसका सामना करना था, ठीक है। तो आंसर है, It was the fear of an invasion from the state of Blefuscu. इनको ख़तरा था हमले का ब्लीफेस्को से, ये जो कंट्री है ना ब्लीफेस्को, इससे। Lilliputians knew it to be the other great empire of the universe, यानी कि lilliput वाले मानते हैं कि जो ब्लीफेस्को है ना ये कायनात का दूसरा ग्रेट एम्पायर है, यानी कि बड़ी सल्तनत है, ठीक है। इसके बाद है question number six, what was the question of religious principle that gave rise to the war between Lilliput and Blefuscu, यानी कि वो क्या मजहबी असूल था जिसकी वजह से lilliput और ब्लीफेस्को में आपस में जंगें हुई। तो आंसर है it was the principle of breaking an egg at the bigger end और एट द स्मॉलर एंड, यानी कि ये प्रिंसिपल था कि अंडे को कहाँ से तोड़ा जाना चाहिए, अंडे को बिगर एंड से या फिर स्मॉलर एंड से तोड़ा जाना चाहिए, यही सवाल था और इसी की वजह से बहुत जंगें हुई, ठीक है। इसके बाद सेवन है why was the ancient way of breaking an egg prohibited in Lilliput, यानी कि lilliput में अंडे को तोड़ने का पुराना तरीका क्यों रोका गया। इसका आंसर है the present emperor's grandfather as a boy, यानी कि जो उनका राजा है ना आज, उसका दादा जब वो एक लड़का था, had tried to break an egg at the bigger end, तो उसने कोशिश की थी कि वो अंडे को बिगर एंड से तोड़ने की कोशिश कर रहा था। इन डूइंग सो, जब वो ऐसा कर रहा था, he had cut one of his fingers, तो उसकी एक उंगली कट गई थी। सो द एम्पेरर, तो उस वक्त जो राजा था, उस वक्त कौन राजा था, father of present emperor's grandfather, यानी कि आज का जो राजा है उसके दादे का बाप, ठीक है। उसने क्या किया, prohibited the practice of breaking an egg at the bigger end, उसने अंडे को बिगर एंड से तोड़ने पर मना कर दिया, यानी कि रोक लगा दी, ठीक है। इसके बाद है how did the people take the new law, यानी कि लोगों ने नए कानून को कैसे लिया था। इसका आंसर है there was bitter opposition to the new law, यानी कि नए कानून की बहुत मुखालफत हुई थी। देयर वर फ्रिक्वेंट रिबेलियंस, और इसके अलावा बहुत बगावतें भी हुई थी, ठीक है, यानी कि लोगों ने नहीं माना था। नाइन है what was the emperor of Blefuscu's part in the internal troubles of Lilliput, यानी कि जो lilliput के अंदरूनी मामलात हैं, जो lilliput के अंदरूनी प्रॉब्लम्स हैं, तो जो ब्लीफेस्को एम्पायर है ना, जो ब्लीफेस्को का राजा है, वो इनके मामलात में कैसे दखल देता था। तो आंसर है the emperor of Blefuscu encouraged the rebels who escaped to his state, यानी कि जो ब्लीफेस्को का राजा है उसने उन बागियों को इनकरेज किया जो कि उसके पास भाग कर आए थे। He gave his sympathy to the rebels, उसने अपनी हमदर्दी जताई उन बागियों से। Thus he added fuel to the internal troubles of Lilliput, तो इस तरह से उसने lilliput वालों की मुसीबतों को और बढ़ाया है ना।
इसके बाद है What was the teaching of their ancient religion about the right way of breaking eggs, यानी कि उनका पुराना मज़हब क्या था, अंडे को कहाँ से तोड़ा जाना चाहिए। तो इसका आंसर है It said all believers shall break their egg at the convenient end, यानी कि उनके मज़हब में लिखा है कि सभी मानने वालों को अंडे को वहाँ से तोड़ना चाहिए जहाँ से उनको आसान लगे, ठीक है। एलेवन है What in Reldresal's opinion was the meaning of this teaching, यानी कि क्या रिल्ड्रेसल के ख्याल में इसका क्या मतलब है, अंडे को कहाँ से तोड़ा जाना चाहिए। तो रिल्ड्रेसल के ख्याल में this teaching meant that every man could choose the convenient end according to his own conscience, यानी कि रिल्ड्रेसल के मुताबिक हर इंसान अपने मुताबिक चूज़ कर सकता है कि उसको कौन सा साइड जो है आसान लगता है, ठीक है। इसके बाद आते हैं ट्वेल्व पे, What did Gulliver promise to do for the emperor, यानी कि गुलीवर ने राजा के लिए कौन सा काम करने का वादा किया। तो आंसर है He promised to be the emperor's loyal soldier, उसने कहा कि वो राजा का एक वफादार सिपाही बनेगा। ही प्रॉमिस्ड, उसने वादा किया, that he would defend the emperor's honour and the honour of his country, कि वो राजा की इज़्ज़त और कंट्री की इज़्ज़त बचाएगा। In case there was an invasion, अगर उन पर कोई हमला हुआ, ठीक है। अब आते हैं लैंग्वेज वर्क पे। Use the following phrases in your own sentences, नीचे दिए गए फ्रेजेस को अपने सेंटेंसेस में इस्तेमाल कीजिए, ठीक है। पहले है वेट अपान। वेट अपान का मतलब होता है किसी की खिदमत करना, ठीक है। The old maid who waited upon the landlady has died, ठीक है, इसका सेंटेंस। ओके, सेकंड है कैरी आउट। कैरी आउट का मतलब होता है किसी का हुक्म मानना, किसी की तामील करना। You must carry out the orders of your seniors, ठीक है। इसके बाद attend on. The queen had ten maids to attend on her, ठीक है। अटेंड ऑन का मतलब होता है खिदमत करना, ओके। इसके बाद है डिपेंड ऑन। डिपेंड ऑन का मतलब होता है किसी पे दारोमदार रखना। I can not depend on your false promise, यानी कि मैं तुम्हारे झूठे वादों पे भरोसा नहीं कर सकता, ठीक है। इसके बाद है डिस्कस विद, यानी कि किसी काम के बारे में डिस्कस करना, बातचीत करना, ठीक है। I shall discuss with my teacher, discuss with my teacher about this problem, ठीक है। इसके बाद आते हैं एंगेज विद। एंगेज विद का मतलब होता है किसी काम में मसरूफ़ होना, किसी काम में बिजी हो जाना, ठीक है। Even in prison he continued to engage in criminal activities, ठीक है। इसके बाद है एंगेज विद। एंगेज विद का मतलब होता है she has ability to engage with even highly educated people. Engage with का मतलब होता है किसी काम को निपटाने का, निपटाने की सलाहियत होना, किसी काम को करने की सलाहियत होना, ठीक है। तो उसमें सलाहियत है कि वो पढ़े लिखे लोगों के साथ भी एंगेज कर सकता है, ठीक है। इसके बाद है चार्ज विद यानी कि किसी पे इल्ज़ाम लगाना, ठीक है। He was charged with the murder of his friend, okay. इसके बाद है प्रेफर टू यानी कि किसी बात को बेहतर समझना। I prefer death to dishonour, okay, इसका सेंटेंस है। On account of, on account of का मतलब होता है इसकी वजह से। He failed on account of his carelessness, ठीक है। इसके बाद है give adjective of the following nouns and use them in your own sentences. नीचे दिए गए हैं नाउन्स, इनके हमने एडजेक्टिव बनाने हैं और फिर इनको सेंटेंस में इस्तेमाल भी करना है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले अटेंशन, अटेंशन यानी कि ध्यान रखना, तो इसका जो एडजेक्टिव आएगा वो आएगा अटेंटिव, है ना, ध्यान रखने वाला। हम कहेंगे ही इज़ अटेंटिव, वो ध्यान रखने वाला आदमी है। Be attentive to what your teacher says, okay, इसका सेंटेंस है। बेस बुनियाद, बेसिक बुनियादी, ठीक है। His basic problem is that he lacks confidence. Convenience इसका आएगा convenient, okay. We must arrange for a convenient time for and we must arrange for a convenient time and place for meeting, ठीक है। तो इसके बाद है एम्पायर, इसका आएगा imperial. The rebels defeated the imperial army, okay. Majesty इसका आएगा majestic. The mountain scenery presents a majestic view, शानदार, ठीक है। ऑनर, ऑनरेबल, इज्जत वाला, है ना, हम कहते हैं ऑनरेबल सर, ओके। तो we have reached an honourable agreement. Opposition इसका आएगा opposite. They were standing on the opposite side of the road, तो अपोजिट आएगा, ठीक है। इसके बाद है रिलीजन यानी कि मजहब, रिलीजियस यानी कि मजहबी। She is a religious lady, okay. Sympathy, sympathetic यानी कि हमदर्द। Punjabis have a sympathetic heart, okay. इसके बाद है invasion, invasive. He suffers from invasive cancer and won't live long. इसके बाद use the following words as nouns and verbs in your own sentences. नीचे दिए गए हैं नाउन्स, नीचे जो वर्ड्स दिए गए हैं इनको हमने नाउन में यूज़ करना है, सेंटेंस बनाना है, और वर्ब का भी एक सेंटेंस बनाना है, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले है चार्ज। चार्ज का हम सेंटेंस बनाएंगे as noun. I have paid the admission charges, ठीक है, यहाँ पे ये नाउन यूज़ हुआ है। अब देखते हैं verb. They charged me fifty rupees for the breakfast, तो चार्जड है ना, ये वर्ब बन गया। इसके बाद है converse. Building new roads increases traffic and the converse is also true. इसके बाद आते हैं वर्ब पे, have you conversed with him on this issue, ठीक है। तो इसके बाद है divide. There is a big divide between Protestants and Catholics of Scotland, है ना। अब देखते हैं verb. Can anyone can divide the love of a mother, तो डिवाइड है यहाँ पर, ठीक है, माँ जैसा प्यार कोई नहीं बांट सकता।
Honour, power without honour has no value, है ना। वर्ब देखते हैं, you must honour your promise, ठीक है। Principle, a leader must be a person of principle, okay. Verb देखते हैं, use as a verb is not possible, okay, इसको वर्ब यूज करना पॉसिबल नहीं है। अब आते हैं रेबल पे, armed rebels advance towards the capital, तो यह है यहाँ पे नाउन। अब देखते हैं verb, most teenagers find something to rebel against, तो यहाँ पे ये जो है वर्ब बन गया, ठीक है। इसके बाद है report, I have received your progress report, ये नाउन है। We have reported the matter to the police, reported यानी कि ये बन गया वर्ब, ठीक है। इसके बाद है value, respectful words without a respectful heart have no value, okay. इसके बाद है I have a respectful heart more than, I value a respectful heart more than respectful words, ठीक है। Find from the lesson words और phrases which mean the following. देखिए आपकी जो टेक्स्ट बुक है, आप अपनी टेक्स्ट बुक निकालिए और देखिए वहाँ पे जो सेंटेंसेस दिए गए हैं उनके हमने यहाँ पे मतलब लिखे हैं, ठीक है। तो पहले क्या आएगा अटेंड, फिर conversation, problem, section first, paragraph first, okay. Section first, paragraph second, इसमें आएगा प्रेफर, ओके। इस तरह देखिए आगे सेक्शन फर्स्ट पैराग्राफ थर्ड, ये paragraph, okay. Add on account of external, ये आएगा आपको लिखना है वहाँ पे, ठीक है। Section first paragraph four, divide into heal according to distinguish, okay. इसके बाद आते हैं फिफ्थ है, इसी इसका फिफ्थ है oppose member in favour of. Section second para fifth, आप देख लें आपकी बुक पे समझ आ रहा होगा। Religion, principle, publish, prohibit, interfere, charge, encourage, report, ये हैं आठ और ये इनके आंसर्स, ठीक है। सेक्शन सेकंड पारा सिक्स, इसमें आएगा अवॉइड एंड प्रिंसिपल, ठीक है। तो इसी तरह से होता है आज का ये question answer सेशन कंप्लीट। उम्मीद करते हैं आपको आज का ये question answer समझ में आया होगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में नए चैप्टर के साथ, तब तक के लिए अपना रखिए ढेर सारा ख्याल एंड स्टे ट्यून्ड।